Hello friends, so welcome back to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे जो राजस्थान गवर्नमेंट ने जो एक नोटिफिकेशन निकाला है, जो है जेईएन की यहाँ पे जो वैकेंसीज निकाली है, यहाँ पे अराउंड वन थाउजेंड के यहाँ पे वैकेंसीज निकाली हैं। तो जो नोटिफिकेशन है जो आज की डेट में अभी यहाँ पे रिलीज़ किया गया है, उस नोटिफिकेशन के बारे में हम डिटेल में यहाँ पे बात करेंगे। सो सबसे पहले देखें कि नोटिफिकेशन को आप कैसे यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। ऑल्दो आपको ये सारी चीज़ें पता होंगी, बट फिर भी मैं आपको बता देता हूँ एक बार क्योंकि जल्दी से कि नोटिफिकेशन को आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आप जो विभाग की वेबसाइट है R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in, इस पर लॉगिन करना है। और इस पर लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आप लेटेस्ट न्यूज़ वाले सेक्शन में देखेंगे, यहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। या फिर आप न्यूज़ एंड नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे जो भी नोटिफिकेशन है वो सारे आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। सो अभी जो आज का लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा, J E N दो हज़ार बाईस जॉइंट रिक्रूटमेंट फुल एडवर्टाइजमेंट। तो यहाँ पे आप पूरा डिटेल्ड नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, उसको आप यहाँ पे देख सकते हैं और उसको यहाँ पे पढ़ सकते हैं थॉरली। जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सो वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको सारी चीज़ें बिल्कुल एक वीडियो में यहाँ पे आपको मिल जाएंगी, पॉइंट टू पॉइंट, जो आपको समझना ज़रूरी है। बाकी आप डिटेल में कुछ और पर्टिकुलर चीज़ें पढ़ना चाहते हो तो नोटिफिकेशन को आप पढ़ सकते हो, नोटिफिकेशन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर telegram channel पे भी मिल जाएगा, उसके लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दी जाएगी। सो यहाँ पे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन है जो डाउनलोड हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, तो मैं क्या करूँगा, मैं सीधा जाऊँगा यहाँ पे डाउनलोडेड सेक्शन पे, या फिर ये फाइल डाउनलोड की हुई है इसको ओपन कर लूँगा। और इसको ओपन करूँगा तो यहाँ पे जो पीडीएफ है जो नोटिफिकेशन की वो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ऑलराइट, सो जैसे कि आप देख सकते हैं पीडीएफ यहाँ पे ओपन हो चुकी है और ये पीडीएफ है जो आज की ही डेट में यहाँ पे जो पीडीएफ है जो अभी यहाँ पे आज की डेट में ही यहाँ पे रिलीज हुआ है ये नोटिफिकेशन, आप डेट देख सकते हैं यहाँ पे इसकी डेट है यहाँ पे सत्रह, जो कि आज की डेट है, इसी आज की डेट में रिलीज हुआ है। सो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो कि डिपार्टमेंट कौन सा है, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड। आपको पता है जो राजस्थान में वैकेंसीज आती हैं, सारी रिक्रूटमेंट है वही यही डिपार्टमेंट करता है मोस्टली। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कनिष्ठ अभियंता, जूनियर कनिष्ठ अभियंता, इसकी जो वैकेंसीज हैं वो यहाँ पे आपको रिलीज की गई है, जिसमें अराउंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने पद हैं यहाँ पे, कुल टोटल यहाँ पे एक हज़ार बानवे, यानी हम कह सकते हैं लगभग ग्यारह सौ पद हैं जिन पे यहाँ पे रिक्रूटमेंट किया जाने वाला है। और कब ये एग्ज़ाम होगी इसकी भी डिटेल में हम आगे बात करेंगे, डेट भी बात करेंगे, डेट नहीं मतलब जो एक्सपेक्टेड मंथ इन्होंने बताया कब एग्ज़ाम होगी, क्या कब से फॉर्म स्टार्ट होंगे, कब से कब तक फॉर्म आप फिल कर सकते हैं और क्या एग्जाम की एक्स टेंटेटिव डेट होगी, वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम बात करेंगे। सो फिलहाल यहाँ पे बात कर लेते हैं जो यहाँ पे कनिष्ठ अभियंता के यहाँ पे जो पद हैं जिनका रिक्रूटमेंट यहाँ पे किया जाने वाला है और ऑनलाइन एप्लीकेशन इसके लिए भरे जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन। मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ पे जो ज़रूरी चीज़ें हैं पॉइंट टू पॉइंट वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा। अगर आपको कोई स्पेसिफिक टॉपिक को डिटेल में पढ़ना है तो वो आप यहाँ पे इस नोटिफिकेशन से पढ़ सकते हैं। ऑलराइट, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग विभाग में ये वैकेंसीज निकाली गई हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये वैकेंसीज मोस्टली किसके लिए है, सिविल और इलेक्ट्रिकल इनके लिए है, यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, हम डिटेल में अभी बात करेंगे। सो यहाँ पे आप सबसे पहले देख सकते हैं विभाग का यहाँ पे नाम आपको दिया गया है सार्वजनिक निर्माण विभाग, जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग एवं स्वायत्त शासन विभाग। तो ये तीन विभाग हैं, इनमें टोटल कितनी वैकेंसीज है, एक हज़ार बानवे, जिनमें जो गैर अनुसूचित क्षेत्र है इसमें आपको कितनी वैकेंसीज है टोटल यहाँ पे हम बात करें तो एक हज़ार चालीस, और जो बची हुई बावन वैकेंसीज हैं वो किसमें है, अनुसूचित क्षेत्र में। ऑलराइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विभाग के हिसाब से यहाँ पे देख सकते हैं पहला जो विभाग है सार्वजनिक विभाग, निर्माण विभाग, तो इसमें आप देख सकते हैं कनिष्ठ अभियंता की जो वैकेंसीज है इसमें देख सकते हैं सिविल वालों के लिए कितनी वैकेंसीज है तीन सौ नब्बे, और सिविल में डिप्लोमा धारक इनके लिए कितनी है इकसठ। तो इस तरीके से यहाँ पे वैकेंसीज का ये डिवाइड किया गया है, इनको आप देख सकते हैं। इसी तरीके से जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग में आप जाएंगे तो इसमें आप देखेंगे कनिष्ठ अभियंता की ही सिविल में है, डिग्री धारक के लिए इतनी वैकेंसीज हैं और डिप्लोमा के लिए इतनी वैकेंसीज हैं, और कनिष्ठ अभियंता ही यांत्रिकी या विद्युत में अगर जिनके पास डिग्री है उनमें इतनी वैकेंसीज हैं और डिप्लोमा है उनके लिए इतनी वैकेंसीज है। तो ये सारी आप आराम से यहाँ पे पढ़ सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी तीन विभाग हैं, तीन विभाग में यहाँ पे जो सिविल और अभियांत्रिकी इसके लिए यहाँ पे यांत्रिकी के लिए यहाँ पे आपको विद्युत और यांत्रिकी इसके लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। टोटल कितनी है एक हज़ार बानवे है। तो ये डिवाइड जो वैकेंसीज की गई है इनको आप आसानी से देख सकते हैं। हम आगे यहाँ पे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए सबसे पहले हम बात करते हैं आवेदन की प्रक्रिया। ठीक है, सो आवेदन की प्रक्रिया क्या होगी? आवेदन की प्रक्रिया आपको सबको पता है कि राजस्थान गवर्नमेंट में जो भी एप्लीकेशंस फिल किए जाने वाले हैं, जो आपको कहाँ से करने हैं, S S O I D आपको बनानी है और आपको W W dot S S O dot Rajasthan dot G O V dot in पे जाना है। यहाँ पे आपको S S O I D create करनी है और S S O I D create करेंगे तो वहाँ पे आपको रिक्रूटमेंट वाले सेक्शन में जाके आपको वैकेंसी जो भी ये इस वैकेंसी का जो भी नोटिफिकेशन वहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया है उसके द्वारा आपको इसको भरना होगा। तो ये आपको सबको पता होगा क्योंकि सारी एग्ज़ाम हैं जो इसी प्रोसेस के थ्रू यहाँ पे फिल की जाती हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं S S O I D create करेंगे, उससे आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड पे आप ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे <clears throat> जो भी आपकी संबंधित एग्ज़ाम होगी उसके सामने जो भी अप्लाई नाउ ऑप्शन होगा उस पर क्लिक करके आप पूरा जो एप्लीकेशन है उसको आप फिल करेंगे और यहाँ पे उसको सबमिट कर सकते हैं। ओके, सो सबमिट करने के बाद हम सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे कि परीक्षा का जो शुल्क है वो यहाँ पे क्या होने वाला है, परीक्षा शुल्क क्या होने वाला है ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। और सामान्य वर्ग क्रिमिनल श्रेणी के लिए या अन्य पिछड़ा वर्ग या अति पिछड़ा वर्ग के लिए कितने रुपीज़ हैं यहाँ पे फोर फिफ्टी रुपीज़ हैं। और इसी तरीके से राजस्थान के नॉन क्रिमिनल नॉन क्रिमिनल श्रेणी के पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए थ्री फिफ्टी रुपीज़ हैं। और समस्त विशेष योगजन या राजस्थान के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए कितने हैं, टू फिफ्टी रुपीज़ हैं। और यहाँ पे आप जो भी पढ़ सकते हैं एक्स्ट्रा जो भी यहाँ पे छूट वगैरह जो दी गई है या वो सारे देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे जो भी और डिटेल आपको दी गई है, जैसे यहाँ पे एक बार फीस जमा होने के बाद वापस लौटाई नहीं जाएगी। और ऐसे विद्यार्थी जिनकी आय है जो ढाई लाख रुपए से कम है वे परीक्षा शुल्क है जो टू फिफ्टी रुपीज़ जमा कराते हैं, तो इनके लिए कुछ एक अलग से सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी जो कि आय प्रमाण पत्र कुछ ऐसा चाहिए, तो उसके लिए आप यहाँ पे इसको पढ़ लेंगे। और प्रवेश पत्र की बात करें तो प्रवेश पत्र है जो आपको यहाँ पे बोला गया है कि बोर्ड की वेबसाइट है, इसी के माध्यम से ही आपको प्रवेश पत्र हैं जो प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आप बोर्ड की वेबसाइट है इसको आप चेक करते रहें। और ये बोल रहे हैं कि यहाँ पे आपको ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर पे भी इसकी जो डिटेल्स है वो यहाँ पे भेजी जाएगी। इसके बाद है यहाँ पे कनिष्ठ अभियंता के जो रिक्त पद हैं उनका यहाँ पे कैटेगरी वाइज यहाँ पे आपको इनका डिटेल दिया गया है, विवरण दिया गया है कैटेगरी वाइज। तो ये ये आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ पोस्ट हैं जो थ्री नाइन्टीज हैं। इसमें अगर हम बात करें कनिष्ठ अभियंता सिविल डिग्री वालों की, तो इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी कैटेगरी वाइज यहाँ पे आपको सीटों का बंटवारा किया गया है, जिनको आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख सकते हैं। मेरे हिसाब से ये डिस्कस करने वाली चीज़ नहीं है, क्योंकि हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे तो यहाँ पे वीडियो है जो बहुत ज़्यादा लेंदी बन जाएगी। तो ये आप आसानी से देख लेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होगी। अब हम बात करें यहाँ पे नेक्स्ट हम बात करते हैं, हमने यहाँ पे देख सकते हैं कि किसके बारे में बात कर लिया, हमने वैकेंसीज के बारे में बात कर लिया। और इसके बाद हमने यहाँ पे जो भी फीस है उसकी जो भी फीस है फॉर्म भरने के लिए वो उसके बारे में हमने बात कर लिया। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी निःशक्तजन हैं इनके लिए जो भी प्रावधान है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
और यहाँ पे हम बात करें वेतनमान, देखो ये बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है तो इसको आप, मैं फिर से बार बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे मैं सारी चीज़ें नहीं बता रहा हूँ, बट सारी जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ। फिर भी आपको लगता है किसी पर्टिकुलर पॉइंट को आपको पढ़ना है तो आप डिटेल में जाके यहाँ पे पढ़ सकते हैं। हम बात करें यहाँ पे वेतनमान की, तो इसकी वेतनमान की बात करें तो सातवें वेतनमान के अनुसार कनिष्ठ अभियंता के पद के लिए पे मैट्रिक्स लेवल टेन में आपको क्या करना होगा, प्रारंभिक वेतनमान कितना मिलेगा, तैंतीस हज़ार आठ सौ निर्धारित किया गया है। और परीक्षा वीक्षा काल, परिवीक्षा काल मतलब कि तो प्रोबेशन काल है, उसमें जो भी फिक्स वेतन है वो आपको यहाँ पे दिया जाएगा, जो कि राजस्थान गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग जो भी फिक्स वेतन बनता है वो यहाँ पे आपको दिया जाएगा। ऑलराइट, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अब यहाँ पे बात कर लेते हैं पात्रता और कह सकते हैं शैक्षणिक योग्यता। शैक्षणिक योग्यता मतलब कि क्या क्या आपको क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे चाहिए वो बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे पॉइंट्स दिए गए हैं, point one two three four five and six. तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट दिए गए हैं। देखिए ये ज़रूरी है आपको, ठीक है। कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन एलिजिबल है कौन नहीं है, क्या इसके लिए रिक्वायरमेंट है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या नहीं है। तो क्लियर दिया गया है, यहाँ पे सिक्स पॉइंट दिए गए हैं, one two three four five six. तो यहाँ पे देखो क्लियर लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ेंगे अच्छे से ध्यान से। क्रम संख्या वन एवं टू, मतलब कि पॉइंट ये वन और टू है जो किसके लिए है, वन और टू पे अंकित योग्यता सार्वजनिक निर्माण विभाग में जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग एवं स्वायत्त शासन विभाग के कनिष्ठ अभियंता सिविल डिग्रीधारी और डिप्लोमाधारी के लिए है। मतलब तीन डिपार्टमेंट में वैकेंसीज निकाली गई हैं। कौन कौन से डिपार्टमेंट है, एक तो है सार्वजनिक निर्माण विभाग, एक है जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग और एक है स्वायत्त शासन विभाग। तीनों विभाग में सिविल में जो डिग्रीधारी हैं डिप्लोमाधारी है उनके लिए है कौन कौन सी, क्रम संख्या एक और दो पे जो निर्धारित हैं वो, ठीक है, एक और दो। फिर आगे यहाँ पे देख सकते हैं क्रम संख्या तीन व चार पर अंकित योग्यता केवल स्वायत्त अभियांत्रिकी विभाग के कनिष्ठ अभियंता यांत्रिकी विद्युतीय में डिग्रीधारी या डिप्लोमाधारी के लिए है। सॉरी I am sorry, तीन और चार हैं जो किसके लिए हैं, केवल स्वायत्त शासन विभाग के कनिष्ठ अभियंता विद्युत मतलब इलेक्ट्रिकल डिग्रीधारी और डिप्लोमाधारी के लिए है। तो तीन और चार में है जो किनके लिए है, इलेक्ट्रिकल के लिए है, डिग्रीधारी और डिप्लोमाधारी के लिए, केवल स्वायत्त शासन विभाग के लिए है। और फाइव और सिक्स है वो किसके लिए हैं, वो केवल जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी के कनिष्ठ अभियंता का मतलब अभियांत्रिकी या विद्युत के लिए डिग्रीधारी या डिप्लोमाधारी के लिए। तो ये आप चीज़ें क्लियर कर लेंगे। यहाँ पे जो पॉइंट वन और टू दिया गया है वो आपको बताया गया है कि तीनों डिपार्टमेंट्स के लिए है, किस किस के लिए, सिविल के लिए।
और तीन और चार पॉइंट दिया गया है वो किसके लिए दिया गया है, केवल स्वायत्त शासन विभाग के लिए है और वो विद्युत इलेक्ट्रिकल वालों के लिए है। और पॉइंट नंबर फिफ्थ और सिक्स दिया गया है वो केवल जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग के लिए हैं। ओके, जिसमें यांत्रिकी या विद्युत इलेक्ट्रिकल वालों के लिए डिग्रीधारी या डिप्लोमाधारी के लिए। तो ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे पॉइंट दिए गए वन टू सिक्स, वो आप देख लेंगे। जैसे पॉइंट नंबर वन में क्या दिया गया है आपको, सिविल डिग्रीधारी के लिए ये है, और सिविल में दो है, एक तो सिविल जो डिग्रीधारी है जो, और एक है जो सिविल में डिप्लोमाधारी है उनके लिए। सो जो डिग्रीधारी है उनके लिए क्या गया, भारत में किसी भारत में विधि द्वारा संस्थापित किसी विश्वविद्यालय के द्वारा मान्यता प्राप्त सिविल अभियांत्रिकी में डिग्री या सरकार द्वारा उसके इक्वल कोई भी और भी जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे चलेगी। और देवनागरी लिपि में हिंदी का व्यवहारिक ज्ञान एवं राजस्थान संस्कृति का ज्ञान उसको होना चाहिए। ठीक है, ये तो हो गया कनिष्ठ अभियंता का सिविल डिग्रीधारी के लिए। इसी तरीके से कनिष्ठ अभियंता सिविल डिप्लोमाधारी के लिए क्या हो जाएगा कि जो भी यहाँ पे देख सकते हैं किसी मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट से क्या होना चाहिए, आपको डिप्लोमा किया जाना चाहिए यहाँ पे, और देवनागरी लिपि में हिंदी का व्यवहारिक ज्ञान एवं राजस्थान संस्कृति का ज्ञान यहाँ पे होना चाहिए। तो ये हो गया पॉइंट नंबर वन और टू। और वन और टू किसके लिए हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। पॉइंट नंबर वन और टू तीनों विभाग में किसके लिए है, केवल और केवल सिविल वालों के लिए है। ठीक है, अब पॉइंट नंबर थ्री और फोर है, इसी तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं, इनको आप पढ़ सकते हैं। थ्री और फोर किसके लिए, थ्री और फोर किसके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है, केवल स्वायत्त अभिशासन विभाग में विद्युत विभाग में विद्युत मतलब इलेक्ट्रिकल में डिग्रीधारी या डिप्लोमाधारी के लिए। और फाइव और सिक्स है वो किसके लिए, केवल जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग में यांत्रिकी और विद्युत में डिग्री या डिप्लोमाधारी के लिए। तो ये पॉइंट्स आप क्लियर कर लेंगे, कोई भी आपको कंफ्यूजन होगा वो आप पूछ सकते हैं, इसको आप पढ़ सकते हैं नोटिफिकेशन से। फिर भी आपको कोई डाउट है, कंफ्यूजन है तो आप वहीं से कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कमेंट्स को रीड करूंगा, सारे कमेंट्स को, और उसका आंसर यहाँ पे रिप्लाई आपको तुरंत करूंगा, विद इन टाइम यहाँ पे रिप्लाई करूंगा। ठीक है, तो मैं आशा करता हूँ कि इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये आप यहाँ पे पढ़ लेंगे आसानी से। और बाकी की जो योग्यता है वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, जैसे मेडिकल, स्वास्थ्य और चरित्र के लिए, और राष्ट्रीयता देख सकते हैं, भारत का नागरिक हो, सबको पता है। और इसके बाद हम बात कर लेते हैं आयु के बारे में। आयु एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर हो जाएगा। आयु के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आवेदक एक जनवरी 2023 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो। ध्यान रखें, 1 जनवरी 2023 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो तथा 40 वर्ष का नहीं हुआ हो। मतलब क्या है, 18 टू 40 इयर्स इसकी क्वालिफिकेशन है। एज क्वालिफिकेशन कब से माना जाएगा, 1 जनवरी 2023 तक या तो 18 साल का हो गया हो या 40 से ज़्यादा का ना हो। ठीक है, ये दोनों यहाँ पे फुलफिल करना चाहिए, और अगर ऐसा है तो आप एज के हिसाब से यहाँ पे एप्लीकेबल हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें कुछ तीन वर्ष नहीं होने पर इतनी छूट दी जाएगी, ये सारे आप पढ़ सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और जो भी आयु में यहाँ पे कैटेगरी वाइज या जो भी है उच्चतम आयु में क्या छूट वगैरह है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और लास्ट हम यहाँ पे बात करें किसके बारे में, परीक्षा शुल्क जमा कराने तथा ऑनलाइन आवेदन भरने की अवधि, ये इंपॉर्टेंट है। कब आप परीक्षा शुल्क कब तक जमा करा सकते हैं और ऑनलाइन एप्लीकेशन है जो कब से और कब तक आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन पत्र राज्य के निर्धारित ई मित्र कियोस्क के द्वारा जन सुविधा केंद्र, net banking, ATM, debit card, इसके माध्यम से शुल्क जमा कर सकते हैं। कब तक? 21 मतलब जमा करवाकर 21 जनवरी से लेके 19 फरवरी तक यहाँ पे आप इस फॉर्म्स को भर सकते हैं। ध्यान रखें कब से कब तक, 21 जनवरी से लेके आपको 19 फेब तक इसको एप्लीकेशन को आप फिल कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये भी दिया गया है कि आवेदकों को सलाह दी जाती है कि आवेदन ऑनलाइन आवेदन के अंतिम दिनांक का इंतजार किए बिना समय के भीतर ही ऑनलाइन आवेदन कर लें। और लास्ट यहाँ पे हम बात कर लेते हैं परीक्षा का महावैध दिनांक, मतलब परीक्षा है जो कब होगी, एक्सपेक्टेड टाइम उसका क्या है। तो आप देख सकते हैं उक्त भर्ती परीक्षा संभवतः संभवतः मई 2022 में करवाई जाएगी। जो भी केंद्र यहाँ पे अलोकेट किए जाएंगे उन पे करवाई जाएगी। कब की जाएगी? मई 2022। और ये एक्सपेक्टेड टाइम है, हालांकि अब तक जो भी एक्सपेक्टेड टाइम बताए जा रहे हैं उन पे एग्जाम हो रही है। सो एक्सपेक्टेड टाइम है यहाँ पे मई मई 2022 में ये करवाई जाएगी, ठीक है। और बाकी की यहाँ पे मेरे हिसाब से कोई और इम्पोर्टेंट ऐसा पॉइंट है नहीं जो हमने मिस कैसे किया है, मिस कर दिया हो, ठीक है। और आवेदन कैसे कर सकते हैं यहाँ पे पूरा डिटेल में दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको ज़रूरी ये रखनी क्या यहाँ पे फोटोग्राफ वगैरह के लिए क्या साइज, वो सब आपको पता होगा अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो। अगर आप किसी भी और एग्जाम्स के आपने फॉर्म फिल किए हैं तो आपको पता होगा, पूरा प्रोसेस वही है। सो ये सारी चीज़ें यहाँ से पढ़ सकते हैं। बट ज़रूरी आपको क्या ध्यान रखना है कि कब से स्टार्ट है, 21 जनवरी से 19 फरवरी के बीच में आप परीक्षा शुल्क जमा करवा के इसको भर सकते हैं। और कोई भी मेरे हिसाब से यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस कर ली हैं। जो ये नोटिफिकेशन की पीडीएफ है ये मैं आपको telegram channel पे प्रोवाइड करवा दूंगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और आपको मैंने बताया भी है स्टार्टिंग में वीडियो के कि कैसे इसको डाउनलोड कर सकते हैं आप खुद से, और इसको पूरा पढ़ें डिटेल में। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है उस पॉइंट को पढ़ें, फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके यहाँ पे पूछ सकते हैं। मैं सारे कमेंट्स को पढ़ता हूँ और तुरंत उसका विद इन टाइम यहाँ पे मैं रिप्लाई करता हूँ। सो मैं आशा करता हूँ कि इस नोटिफिकेशन में आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होगी और आप एलिजिबल होंगे इसके लिए। अगर आप जो भी बताए गए एजुकेशन क्वालिफिकेशन को फुलफ़िल करते हैं तो आपके लिए एक अच्छा मौका है यहाँ पे, और आप एग्ज़ाम को फिल करें, विद इन टाइम फिल कर लें फॉर्म को और एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन प्रिपेयर स्टार्ट प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दें। So that's it for today, thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.